Good morning to all of you. Welcome to wifistudy which is the part of Unacademy. तो आप सभी का स्वागत है। जल्दी से ही सभी सेशन से जुड़ जाइएगा, साथ ही सेशन को बाकी स्टूडेंट्स के साथ में शेयर भी कर दीजिएगा कि वह सभी भी क्लास से यहाँ पर जुड़ जाए। और एक बार मुझे जरा सभी के सभी कमेंट्स करके बता दीजिएगा कि सभी चीज़ें सही हैं। सो फिर भाई हम लोग क्लास को यहाँ पर स्टार्ट करते हुए चलते हैं। चलिए जल्दी से, चलिए एक बार बता देंगे सभी के सभी गुड मॉर्निंग। चलिए सो क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। डेली की तरह आज भी हम लोग कुछ अपनी नेशनल एंड इंटरनेशनल जो कि न्यूज़ है उनको हम लोग कवर करने जा रहे हैं, ठीक है। ओके चलिए, तो सभी लोग जुड़ चुके हैं। चलिए तो फिर सेशन को फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं बिना देरी के। आप लोग आंसर करना स्टार्ट कीजिएगा। क्वेश्चंस के थ्रू जो कि है वो हम लोग यहाँ पर मैक्सिमम पॉइंट्स को कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलिए सो क्वेश्चन है कि किस फिल्म के लिए निर्देशक ऋषभ शेट्टी को IFFI, it means काफी चर्चाओं में चल रहे हैं, International Film Festival of India 54 जो कि इस बार यानी कि 2023 में इनके एडिशन की बात की जाए, तो 54th number का इनका एडिशन किया जा रहा है। तो आपको बताना है कि जूरी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है, आंसर कीजिएगा। चलिए किसको भाई सम्मानित किया गया है ये आप लोगों को बताना है, आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा फटाफट से। Virat Singh, okay D option. चलिए देख लेते हैं, बिल्कुल सही बात है। ऋषभ शेट्टी जो कि एक डायरेक्टर है और इनके द्वारा डायरेक्ट की गई जो फिल्म है कौन सी है, कतारा। क्या हो जाएगा, कातारा। कातारा फिल्म को यहाँ पर विशेष ज्यूरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। इसके साथ ही यदि हम IFFI award की बात करें, वैसे कल भी मैंने आप लोगों को इसके बारे में कुछ स्टेप्स पढ़ाए थे तो उन लोगों को उनको भी देख लीजिएगा। 1952 में इसकी शुरुआत हुई है, 1952 में इसकी शुरुआत हुई है। जनरली इसका जो आयोजन है यह गोवा राज्य में किया जाता है और 2023 में भी गोवा राज्य में ही इसका आयोजन किया जा रहा है। इसमें अगर मैं अवार्ड की बात करूं, ठीक है, तो इसमें golden peacock award, golden peacock award दिया जाता है, ठीक है, और इसमें सिल्वर पिकॉक अवार्ड दिया जाता है। क्या हो जाएगा, सिल्वर पिकॉक अवार्ड। कभी कभी आप लोगों से सिर्फ इतना ही पूछ लिया जाता है कि गोल्डन पिकॉक अवार्ड जो कि है यह किससे संबंधित है, तो यह सिनेमा जगत में दिया जाने वाला अवार्ड है, ये याद रखिएगा। तो जो गोल्डन पिकॉक अवार्ड होता है यह बेस्ट फिल्म को दिया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। बाकी जो सिल्वर पिकॉक अवार्ड है ये दिया जाता है जैसे कि बेस्ट एक्टर हुआ, बेस्ट एक्ट्रेस हुई, ठीक है, बेस्ट एक्ट्रेस हुई, साथ ही यहाँ पर बेस्ट डायरेक्टर हुए, इनको दिया जाता है ETC, जो कि अदर्स में आ जाते हैं, ठीक है। चूंकि अभी 2023 के जो अवार्ड हैं ये दिए जा चुके हैं, हम देख ही चुके हैं कि 2023 के जो अवार्ड हैं यह मिल चुके हैं। तो आपको ये बताना है इसमें कि इस बार Satyajit Ray life time achievement award, Satyajit Ray life time achievement award ये किसे दिया गया है, जल्दी से बताइए। ये पॉइंट मैंने आप लोगों को कल ही बताया है, ठीक है, आंसर कीजिएगा। इसके साथ ही आप लोगों को ये भी बताना है कि बेस्ट वेब सीरीज के लिए किसको अवार्ड दिया गया है, बेस्ट वेब सीरीज के लिए किसको अवार्ड दिया गया है, ये कल के ही पॉइंट्स हैं। इसके साथ ही यहाँ पर स्पेशल कंट्रीब्यूशन के लिए कि भारतीय सिनेमा में, भारतीय सिनेमा में स्पेशल कंट्रीब्यूशन के लिए अवार्ड किसे दिया गया है, ये भी आप लोगों को बताना है। चलिए इन पॉइंट्स का जरा आंसर करते हुए चलेगा फटाफट से, क्या हो जाएगा। चलिए ये कल के ही पॉइंट्स है जो कि आप लोगों को पढ़ाए गए थे। Satyajit Ray life time achievement Michael Douglas को दिया गया है। क्या हो जाएगा यहाँ पे, क्या हो जाएगा, माइकल यहाँ पर डगलस को दिया गया है, ठीक है, याद रखिएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका माइकल डगलस जो की है इनको यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। चलिए the next है कि भाई बेस्ट वेब सीरीज के लिए किसको दिया गया है, तो यह है पंचायत सीजन 2 को, पंचायत सीजन 2 को दिया गया है। The next है कि भारतीय सिनेमा में स्पेशल कंट्रीब्यूशन के लिए अवार्ड किसे दिया गया है, किसे दिया गया है, माधुरी दीक्षित को, याद रखिएगा। क्या हो जाएगा, माधुरी दीक्षित को दिया गया है, माधुरी दीक्षित को दिया गया है। ये कुछ बेस्ट अवार्ड्स की कैटेगरी में आ जाते हैं भाई, इनको आप लोग याद रखिएगा, ठीक है, क्लियर है यहाँ पर। बाकी इस बार की बात कर लेते हैं, इनकी जो ओपनिंग रही है 2023 में, 2023 में इनकी ओपनिंग ये हुई थी 20 नवंबर को, और 20 नवंबर से लेकर के 28 नवंबर तक इनका आयोजन किया गया है, ये चीज याद रखिएगा। चलिए फिर अगले पॉइंट पर आ जाते हैं। The next answer करने के लिए ट्राई कीजिएगा कि भाई किस फिल्म के लिए निर्देशक, मुझे लग रहा है क्वेश्चन आपका रिपीट हो गया वापस से ना, ये गलत क्वेश्चन इसमें हो गया है यहाँ पे। चलिए इसमें आपको ये बताना है, इसमें ये क्वेश्चन तो आपका गलत है, ठीक है। इस ऑप्शंस के साथ में आपको ये बताना है कि भारत का पहला दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र, दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र जो कि उत्तर प्रदेश में बनाया जा रहा है, क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश में किसके द्वारा स्थापित किया जा रहा है, ये आपको बताना है, ठीक है। किसके द्वारा स्थापित किया जा रहा है, आंसर कीजिएगा, ठीक है। किसके द्वारा स्थापित किया जा रहा है, ये आप लोगों को बताना है। आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा। अच्छा चलिए फटाफट से जल्दी से आंसर कीजिएगा, किसके द्वारा स्थापित किया जा रहा है, इनमें से आपको बताना है, जो कि आर्टिफिशियली इंटेलिजेंसी के क्षेत्र में बढ़ावा देगा, आर्टिफिशियली इंटेलिजेंसी के क्षेत्र में बढ़ावा देगा, और यह है 5G की जगह पर 6G पर, 6G it means generation, sixth number, अभी कहा जाता है कि प्रेजेंट टाइम में फिफ्थ नंबर की जनरेशन है, तो यह सिक्स्थ नंबर की जनरेशन को डेवलप करने पर फोकस करेगा, और इसके लिए इसने 30 करोड़ रुपए का, 30 करोड़ रुपए खर्च करने का बजट बनाया है, खर्च करने का बजट बनाया है, ठीक है। ये चीज ध्यान रखिएगा। चलिए, सो ये क्या हो जाएगा आपका, यह है आईआईटी रुड़की। क्या हो जाएगा? आईआईटी रुड़की। वैसे तो इसके नाम से ही पता चल रहा है कि यह कहाँ पर है, ठीक है। चलिए इसके साथ ही फिर एक दो पॉइंट्स के बारे में आप लोग जरा बता दीजिए कि अगर मैं ओल्डेस्ट आईआईटी इन इंडिया की बात करूं तो यह कौन सा है, फटाफट से आंसर कीजिएगा। बाकी उत्तर प्रदेश की बात कर लेते हैं कुछ खास चीजों को लेकर के। उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो यहाँ पे आदित्यनाथ योगी मुख्यमंत्री हैं प्रेजेंट टाइम में, और आनंदीबेन पटेल यहाँ पर क्या है, यहाँ की गवर्नर है। इसके साथ ही यह पॉपुलेशन के मामले में अभी भारत का लार्जेस्ट स्टेट है, लार्जेस्ट स्टेट यानी कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है, ठीक है। 9 नवंबर 2000 में इससे सेपरेट हो गया था उत्तराखंड। उस समय उसे उत्तरांचल के नाम से जाना जाता था, लेकिन बाद में इसका जो नाम है यह उत्तराखंड कर दिया गया। इसके साथ ही यहाँ पर लोकसभा हुआ, राज्यसभा हुआ, यहाँ पर लेजिस्लेटिव काउंसिल यानी कि विधानसभा हुई, या यहाँ पर विधान परिषद हुई यानी कि आपका लेजिस्लेटिव असेंबली। इन सभी की चलिए, इन सभी की सबसे ज्यादा जो कि सीटें हैं वह कहाँ पर हैं? तो ये सभी की सभी सबसे ज्यादा सीटें उत्तर प्रदेश राज्य में हैं। ठीक है, चलिए ओल्डेस्ट आईआईटी मैंने पूछा था आप लोगों से, किसी ने आंसर किया है? यात्रा, ओके, चलिए बिल्कुल सही है। क्या हो जाएगा यहाँ पे? आईआईटी खड़गपुर, बहुत सही। कानपुर नहीं है, खड़गपुर है। 1951 में स्थापित की गई थी आईआईटी खड़गपुर। ठीक है, 1951 में इसे स्टैब्लिश किया गया था, याद रखिएगा। चलिए, सो यहाँ पर आ जाते हैं हम लोग जो कि इसके ऊपर चीज़ों को डिस्कस कर रहे हैं। लोकसभा की बात कर लेते हैं, यहाँ पर 80 सीटें हैं। राज्यसभा की बात कर लेते हैं, 31 सीटें हैं। लेजिस्लेटिव काउंसिल की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर 100 सीटें हैं। और लेजिस्लेटिव असेंबली की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर 403 सीटें हैं। ठीक है, ये चीज़ जो कि है आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ चलते हैं। The next यहाँ पर अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, आंसर करने के लिए ट्राई कीजिएगा कि भाई who has been re-elected as the president of Madagascar, किसको मेडागास्कर के दूसरे प्रेसिडेंट के रूप में यहाँ पर अपने फिर से चुना गया है, ये आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है। चलिए फटाफट से भी आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा आपका, बताइए क्या आपका आंसर यहाँ पे जाएगा। चलिए चलिए अभी आंसर करते जाइएगा, क्या हो जाएगा जी। तृप्ति याद रखिएगा इसमें क्या हो जाएगा। देखो यह है एंड्री, क्या हो जाएगा, एंड्री राजोएलिना, क्या हो जाएगा, एंड्री राजोएलिना। और क्या आप बता सकते हैं कि इनके जो अपोजिशन में रहे हैं, जो इनके अपोजिशन में रहे हैं वह यहाँ पर कौन रहे हैं? जल्दी से आंसर करने के लिए ट्राई कीजिएगा। इनके अपोजिशन की बात कर लेते हैं, सो कौन इनके अपोजिशन रहे हैं? रावल ओमानाना, याद रखिएगा, थोड़ा सा अजीब नाम है, कोज मेडागास्कर के हैं। चलिए क्या हो जाएगा, रावल ओमानाना, यह इनके अपोजिशन में रहे हैं। अब मेडागास्कर को लेकर के जरा कुछ चीजों को हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं, रुकिएगा एक बार। देखिएगा यहाँ पे कि मेडागास्कर के इनकम्बर राष्ट्रपति एंड्री राजोएलिना, जो कि यंग मालागासीज डिटर्मिनेट यानी कि तनोरा मालागासी वोनाना टीवीटी पार्टी के यह नेता है। इन शॉर्ट क्या हो जाएगा, ये फुल फॉर्म है टीजीवी पार्टी से यह बिलोंग करते हैं और अपने तीसरे कार्यकाल के लिए यह मेडागास्कर के राष्ट्रपति के रूप में चुने गए हैं।
इसके साथ ही यह मेडागास्कर के यंगेस्ट प्रेसिडेंट के रूप में यहाँ पर जाने जा रहे हैं। ठीक है, मेडागास्कर की बात करते हैं तो यह इंडियन ओशियन में है। क्या हो जाएगा? इंडियन ओशन में यह सिचुएटेड है और यह फोर्थ नंबर का लार्जेस्ट आइलैंड है इन दी वर्ल्ड। विश्व में यह फोर्थ नंबर का कौन सा है, सबसे बड़े आइलैंड के लिए जाना जाता है। और अगर हम लार्जेस्ट कंट्री की बात करें, according to area largest country की बात करें तो यह 55th number पर आता है मेडागास्कर। एक बार इसकी लोकेशन जरा देख लीजिएगा कि कहाँ पर इसकी लोकेशन जो की है यह आती है। चलिए, 30 मिलियन के करीब जो की है यहाँ पर लोग निवास करते हैं, लगभग 30 मिलियन 11 लाख के करीब करीब यहाँ की पॉपुलेशन है। ठीक है, क्या हो जाएगा? यहाँ की पॉपुलेशन है। ठीक है, अब देखिएगा जरा इसकी लोकेशन यहाँ पे क्लियरली, ये कंप्लीट यहाँ पर आप लोगों को इंडियन ओशन के बारे में दिया गया है और यहाँ पर है मेडागास्कर की लोकेशन। देखिए ये आ जाती है मेडागास्कर की लोकेशन। चलिए, सो यहाँ पर इसकी कैपिटल की बात कर लेते हैं। कैपिटल क्या है मेडागास्कर की? तो एंतारनेता, क्या हो जाएगा? एंतारिबो जो की है यह इसकी कैपिटल के लिए यहाँ पर जानी जाती है। और अगर हम यहाँ की करेंसी की बात करें, चलिए अगर हम यहाँ की करेंसी की बात करें तो इसकी करेंसी क्या है बताएंगे कोई? बताइए। मेलागासिए, नाम देखिएगा क्या हो जाएगा? मेलागासिया, मेलागासिया एरे, क्या हो जाएगा? मेलागासिया एरे इसकी करेंसी का नाम है मेडागास्कर की। ये बात याद रखिएगा, बहुत बार पूछा जाता है कि यह कौन से नंबर का, यानी कि सबसे बड़े आइलैंड की अगर बात करते हैं तो कौन से नंबर पर आता है, यह फोर्थ नंबर पर आता है। वर्ल्ड में अगर हम लार्जेस्ट आइलैंड की बात करेंगे तो फर्स्ट नंबर पर कौन सा आ जाता है? यह है ग्रीनलैंड। क्या हो जाएगा? ग्रीनलैंड है, जो कि विश्व में सबसे बड़े आइलैंड के लिए यहाँ पर जाना जाता है। जी निरंजन, चलिए the next अगले क्वेश्चन पर यहाँ पर आ जाते हैं, रुकिएगा, जो कि यहाँ पे हमारा आ जाता है। आंसर कीजिएगा कि फिनो पेमेंट बैंक के अध्यक्ष के रूप में किसको फिर से चुना गया है? आंसर कीजिएगा। अनिल पटेल, ओके। बाकी सभी भी फटाफट से आंसर करने के लिए ट्राई कीजिएगा कि फिनो पेमेंट बैंक के अध्यक्ष के रूप में फिर से यहाँ पर किसको चुना गया है। आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा। चलिए <coughs> विराट, ओके, चलिए आंसर कीजिए फटाफट से। और पीडीएफ बाकी मैं टेलीग्राम चैनल पर आप लोगों को बता दूंगी, ठीक है, तो वहां से पीडीएफ से अपना रिवीजन कर लेना। चलिए सो बात कर लेते हैं, आप लोग आंसर करते हुए जाइएगा यहाँ पे क्या आप लोगों का आंसर रहेगा। बाकी मैं यहाँ पे इतना आप लोगों को फिनो पेमेंट बैंक के बारे में बता देती हूँ। चलिए Fino payment bank, Fino payment bank. इसके फॉर्मेशन की बात कर लेते हैं, इसका जो कि फॉर्मेशन है यह कब हुआ है, यानी कि इसकी स्थापना तो 2007 में। क्या हो जाएगा भाई, 2007 में जो कि है इसका फॉर्मेशन किया गया है। हेडक्वार्टर की बात कर लेते हैं, क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा, नवी मुंबई। इसके हेडक्वार्टर की बात करेंगे तो कहाँ पर है, नवी मुंबई, नवी मुंबई, ठीक है। इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन की बात कर लेते हैं जिसके द्वारा इसे स्थापित किया गया है, पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन जिसके द्वारा इसे स्टैब्लिश किया गया है। सो यह है फिनो, क्या हो जाएगा, फिनोपेटेक, फिनोपेटेक के द्वारा इसे स्टैब्लिश किया गया है। और प्रेजेंट टाइम में यहाँ पर याद रखिएगा कि इसके यहाँ पर इसकी बात कर लेते हैं तो यहाँ के अध्यक्ष के रूप में फिर से रजत कुमार जैन जो कि है इनको यहाँ पर चुना गया है, ठीक है। याद रखिएगा क्या हो जाएगा, रजत कुमार जैन को चुना गया है। क्लियर है चीजें? चलिए the next आगे बढ़ चलते हैं। चलिए अगले पॉइंट पर आ जाते हैं। The next हम लोग यहाँ पर और के उसके बाद कोई खास, हाँ दिनेश खरे की बात कर लेते हैं। दिनेश खरे, दिनेश खरे कहाँ के हैं? SBI, State Bank of India के ये है चेयरमैन है, ये बात भी याद रखिएगा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ये है चेयरमैन है, ठीक है। The next आगे आ जाते हैं, इस पॉइंट को जरा कवर कीजिएगा, इंपॉर्टेंट है कि भाई हाल ही में प्रणब मुखर्जी, ठीक है, प्रणब मुखर्जी की बात कर लेते हैं तो ये हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट रहे हैं, फॉर्मर प्रेसिडेंट रहे हैं। क्या आप बता सकते हैं इनका जो टेन्योर है एज अ प्रेसिडेंट के तौर पर वह कब से कब तक रखा गया है? तो इनके ऊपर प्रणब my father, यह है शर्मिष्ठा मुखर्जी, ठीक है, इन्होंने अपने पिता के ऊपर, प्रणब मुखर्जी के ऊपर इस किताब को लिखा है, जो कि प्रणब मुखर्जी की यह जीवनी इन्होंने लिखी है। क्या हो जाएगा कि यह ऑटोबायोग्राफी, मतलब बायोग्राफी, ऑटोबायोग्राफी होती है जो कि हम स्वयं अपने जीवन के बारे में लिखते हैं। जैसे कि मैं अगर अपने लाइफ के बारे में लिखती हूँ तो वो ऑटोबायोग्राफी, और अगर कोई दूसरा पर्सन है जो कि मेरे जीवन के बारे में लिखता है सो वह बायोग्राफी होती है, ठीक है। तो शर्मिष्ठा की बात कर लेते हैं, इन्होंने अपने पिता का जो स्ट्रगल है कि कैसे यह है पश्चिम बंगाल के एक छोटे से गांव से निकल करके आते हैं, एक छोटे से गांव से निकल करके यह आते हैं, ठीक है, और फिर वहां से अपना जो ये सफर है ये इनका शुरू होता है प्रेसिडेंट बनने तक का। तो ये पूरी अपने पिता के बारे में जो जर्नी है वो इन्होंने इस किताब के अंदर लिखी हुई है, ठीक है। और इसे पब्लिश किया जाएगा 11 दिसंबर को, 11 दिसंबर 2023 में इसे पब्लिश किया जाएगा। 11 दिसंबर को ही क्यों पब्लिश किया जाएगा? क्योंकि 11 दिसंबर को इनकी 88th number की जयंती रहेगी।
Jayanti it means birth anniversary होती है, ठीक है। जयंती का मतलब क्या होता है, इस ओके शारदा, जयंती का मतलब होता है बर्थ एनिवर्सरी, ठीक है, ये बात आप लोग याद रखिएगा। चलिए अब प्रणब मुखर्जी की बात कर लेते हैं, यहाँ पर कैसे क्या चीजें रहेंगी। तो प्रणब मुखर्जी, आप लोगों का तो आंसर आया नहीं है। अच्छा ये बताओ, सुबह सुबह आंख नहीं खुलती है सीरियसली? चलिए देखिएगा यहाँ पे प्रणब मुखर्जी, प्रणब मुखर्जी की बात कर लेते हैं। चलिए, तो यह हमारे 13th number के प्रेसिडेंट रहे हैं। क्या हो जाएगा, 13th number के यह हमारे प्रेसिडेंट रहे हैं, जो कि 2012 से लेकर के 2017 तक अपने पद पर बने रहे हैं, ठीक है। उसके बाद 14th number के प्रेसिडेंट आप जानते ही हैं रामनाथ कोविंद जी हैं। क्या हो जाएगा यहाँ पर, रामनाथ कोविंद जी हैं। और प्रेजेंट टाइम में हमारी 15th number की प्रेसिडेंट है जो कि द्रौपदी मुर्मू है। क्या हो जाएगा, द्रौपदी मुर्मू है। चलिए इन पर आ जाते हैं प्रणब मुखर्जी। तो प्रणब मुखर्जी 13वें नंबर के हमारे पूर्व यहाँ पर राष्ट्रपति रहे हैं। इसके साथ ही 2008 में इन्हें पद्म विभूषण अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। पद्म विभूषण अवार्ड से भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है, याद रखिएगा। पद्म विभूषण अवार्ड से भी इन्हें सम्मानित किया जा चुका है। इवन इन्हें 2019 में, 2019 की बात कर लेते हैं तो 2019 में ना 3 लोगों को भारत रत्न दिया गया था। 3 लोगों को भारत रत्न अवार्ड दिया गया था, भारत रत्न अवार्ड दिया गया था। और अभी लास्ट टाइम जो भारत रत्न अवार्ड दिया गया है वह 2019 में ही दिया गया है। देखिए क्या होता है कि भारत रत्न अवार्ड मैक्सिमम तीन लोगों को कुछ अपवाद के केस है जब यह 4 लोगों को दिए गए थे, जैसे कि 1999 में दिए गए थे, और बाकी यह मैक्सिमम 3 लोगों को, और मिनिमम हो सकता है कि किसी को भी ना दिया जाए, जैसे कि 2019 के बाद से अभी तक किसी को भी नहीं दिया गया है। तो इन 3 लोगों में कौन कौन आ जाते हैं? भूपेन हजारिका है, भूपेन हजारिका, भूपेन हजारिका है, भूपेन हजारिका जो कि असम के म्यूजिशियन रहे हैं, ठीक है, यह असम के म्यूजिशियन रहे हैं, ये बात याद रखिएगा, ठीक है, इनको दिया गया था। दूसरे नंबर पर है नानाजी देशमुख, नानाजी देशमुख, ठीक है, क्या हो जाएगा, नानाजी देशमुख, देशमुख, ठीक है। इनकी बात कर लेते हैं तो यह एक पॉलिटिशियन रहे हैं, ठीक है, यानी कि एक राजनेता और एक सोशल वर्कर भी रहे हैं। और थर्ड नंबर पर रहे हैं प्रणब मुखर्जी, यानी कि हमारे पूर्व राष्ट्रपति। क्या हो जाएगा? प्रणब मुखर्जी। ये चीज याद रखिएगा, ठीक है। तो इन्हें 2019 में भारत रत्न अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है, ठीक है। Then इसके बाद 2020 में इनका देहांत हो गया था। 2020 में जब इनकी 84 इयर्स की एज रही थी तो इनका देहांत हो गया था, ठीक है, याद रखिएगा। क्लियर है यहाँ पर चीजें। चलिए the next आगे बढ़ चलते हैं। लता मंगेशकर जी को देहाती 2001 में दिया गया था। 2001 में लता मंगेशकर जी को दिया गया था, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ चल लेते हैं। बाकी भारत रत्न अवार्ड की बात करें तो इसकी जो शुरुआत है ना, यह 1954 में हुई है, जिसमें कि कोई भी प्राइज मनी नहीं दी जाती है। क्यों? क्योंकि भारत रत्न का कोई भी मोल नहीं लगा सकता है। चलिए आगे पॉइंट पर आ जाते हैं यहाँ पर। बाकी भारत रत्न अवार्ड के ऊपर मैंने प्रॉपर एक क्लास की हुई है, आप लोग उसे सर्च करके देख सकते हैं। चलिए देखिएगा, इसके साथ ही ये कुछ लेटेस्ट बुक है जो कि 2023 में यहाँ पर दी गई है, मतलब पब्लिश की गई है, ठीक है। इनमें से जरा देख लीजिएगा, जैसे कि प्रसून जोशी है ना। प्रसून जोशी ने डॉक्टर हेमा जोशी की जो बुक है जिसका नाम है दो पलकों की छांव में, इसे पब्लिश किया, यानी कि विमोचन किया है, ठीक है, याद रखिएगा। दो पलकों की छांव में इसे किसने पब्लिश किया है? प्रसून जोशी ने इसे लॉन्च किया है और यह हेमा जोशी की किताब है। The next है थ्रेड बाय थ्रेड। ये लास्ट 2 से 3 क्लासेस में मैं रिपीट कर रही हूँ, होप्स हो कि आप लोगों को याद हो चुका होगा। यह है शंभू कुमार कासीवाल की ऑटोबायोग्राफी है और कल भी मैंने आपको पढ़ाया था कि इसे जो पब्लिश किया है वो किसने किया है? कपिल देव क्रिकेटर ने, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं। अमृत माथुर की आत्मकथा है जिसका नाम है pitch side my life in Indian cricketer, ठीक है, याद रखिएगा अमृत माथुर की यह ऑटोबायोग्राफी है। गोवा के जो कि राज्यपाल हैं जिनका नाम है प्रेजेंट टाइम में यह अपने पद पर बने हुए हैं PS Sreedharan Pillai. Goa जो कि भारत का सबसे छोटा राज्य है, प्रमोद सावंत वहां पर मुख्यमंत्री हैं प्रेजेंट टाइम में, मनोहर पारिकर के बाद से वहीं बने हुए हैं वहां पर मुख्यमंत्री। और PS Sreedharan Pillai जो कि है यह गवर्नर है, ठीक है। तो इन्होंने अभी हाल ही में 3 बुक को पब्लिश किया है, उन तीनों बुकों का नाम देख लीजिएगा, जिसमें क्या आ जाती है heritage trees of Goa, heritage trees of Goa है, when parallel line meets, ठीक है, एंड थर्ड है एंटी प्रिया एंटेप्रिया कविता कल, ठीक है, ध्यान रखिएगा, it means my dear poems, याद रखिएगा, जो कि एक पोएम्स का कलेक्शन है, पोएम्स के कलेक्शन है। तो ये तीन किताबें हैं जो कि यहाँ पर लॉन्च की गई हैं। क्लियर है यहाँ पर। और बुक्स के ऊपर ये ध्यान रखना, एसएससी के फेवरेट टॉपिक में एक तो इंडियन आर्ट एंड कल्चर आता है और एक ये बुक एंड ऑथर का आता है। आपको ऐसा कोई सीजीएल का 2023 का 24 का ऐसा कोई भी आपको, मतलब 2022 वाला 2021 वाला आपको नहीं मिलेगा जिसमें कि किताबों के ऊपर क्वेश्चंस ना पूछे गए हों। तो हिस्ट्री की किताबें हों या फिर करंट टाइम की किताबें हों, उनके ऊपर आपके क्वेश्चंस बनते हैं। बाकी हिस्ट्री की किताबें मैं करा चुकी हूँ, आप कवर कर सकते हैं। हाल ही में इटली ने ऑस्ट्रेलिया को हराकर के डेविस कप जीत लिया है। डेविस कप किस खेल से संबंधित है, ये आप लोगों को आंसर करके यहाँ पे बताना है। जल्दी से आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा। डेविस कप को जो कि इन्होंने जीत लिया है, बताना है आप लोगों को कि यह किससे संबंधित है। चलिए आंसर कीजिएगा। निशांत ओके, गुड मॉर्निंग, बहुत अच्छे, तृप्ति है। चलिए बाकी सभी सेशन को भी जरूर लाइक कर दीजिएगा जिन्होंने कि अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है। फटाफट से आंसर करके बताएंगे क्या आपका जो आंसर है ये है हमारा यहाँ पे रहेगा। फटाफट सेकंड टाइम ओके। चलिए राकेश ओके। सो बात कर लेते हैं इसके बारे में। तो यह है टेनिस से रिलेटेड, क्या हो जाएगा, टेनिस से रिलेटेड है। लेकिन जो डेविस कप है ना, यह सिर्फ मेंस में ही खेला जाता है, मेंस में ही खेला जाता है, ठीक है। और किसके द्वारा इसे ऑर्गेनाइज किया जाता है, इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन के द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है। इसका हेडक्वार्टर बताइए जल्दी से कहाँ पर है, इंटरनेशनल टेनिस फेडरेशन, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, आंसर कीजिएगा। टेनिस से यह रिलेटेड है, टेनिस में मैक्सिमम 1 से 2 खिलाड़ी जो कि हैं यह खेलते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए आईटीएफ के बारे में आपको बताना है, क्या हो जाएगा यहाँ पर, इंटरनेशनल टेनिस शूटिंग फेडरेशन के बारे में। चलिए 1913 में इसका फॉर्मेशन हुआ है। इसके हेडक्वार्टर के बारे में जल्दी से बताइएगा। यहाँ पर डेविड हैगरेटे जो कि है प्रेजेंट टाइम में इसके प्रेसिडेंट हैं, याद रखिएगा, क्या हो जाएगा, इसके प्रेसिडेंट हैं, ठीक है। इसके मेंबर्स की बात कर लेते हैं, कितने नेशंस हैं जो कि इसके मेंबर्स हैं, 211 नेशंस हैं प्रेजेंट टाइम में जो कि इसके सदस्य हैं। इसके हेडक्वार्टर की बात की जाए तो लंदन में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। चलिए रुक जाओ, इसको ट्रूथ ऑफ लाइफ को ब्लॉक कर दूं मैं जरा। चलिए तो यहाँ पर देख लीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं, then next चीजों के बारे में बात कर लेते हैं। हमने क्यों इसके बारे में पढ़ा, क्योंकि भाई 2023 में अभी 111वें नंबर के एडिशन का, यानी कि 111th number के इसके एडिशन का आयोजन किया गया है। It means संस्करण का आयोजन किया गया है, ठीक है। इसमें भाई विनर कौन रहा है, विनर, तो विनर इसमें रहा है इस बार इटली। ठीक है, चलिए इटली ने अपना कौन से नंबर का टाइटल जीता है? तो इटली ने इस बार अपने सेकंड नंबर का टाइटल जीता है। इससे पहले यह एक बार पहले भी जीत चुके हैं और फर्स्ट टाइम इन्होंने 1976 में जीता था। इस बार इन्होंने अपना सेकंड नंबर का एडिशन जीता है। चलिए ये बात हो गई 2023 की। अगर मैं कहूँ 2022 में विनर कौन रहा था, क्योंकि लास्ट ईयर का भी तो पूछ लेते हैं ना, तो याद रखिएगा कि ये है कनाडा था जो कि लास्ट टाइम विनर रहा था। ओके, उसके बाद बात कर लेते हैं मैक्सिमम टाइम किसने जीता है। मैक्सिमम टाइम जो कि जीता है किसने जीता है? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने। इन्होंने 32 बार 32 टाइम्स जीता हुआ है। और सेकंड नंबर पर जिन्होंने कि मैक्सिमम टाइम जीता हुआ है ये कौन है? यह है ऑस्ट्रेलिया। क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने 28 टाइम्स जीता हुआ है, 28 बार जीता हुआ है। ठीक है, चलिए भारत की बात कर लेते हैं। आप बताइए क्या हमने कभी जीता है? अगर हम भारत की बात करें तो क्या हमने कभी डेविस कप जीता है? आंसर कीजिएगा। अच्छा जल्दी से बताइए, क्या हमने कभी जीता है इसे? बताइए जल्दी से, क्या भाई हमने जीता है कभी इसे? फटाफट से आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा? क्या हमने कभी जीता हुआ है? बताइए। इसके साथ ही डेविस कप की बात कर लेते हैं यहाँ पर, डेविस कप। ठीक है, तो एडिशन के बारे में तो मैं आपको बता ही चुकी हूँ, 111वें नंबर का रहा है। फर्स्ट टाइम यह है 1900 में यहाँ पर खेला गया था। ठीक है, इसके कोर्ट की बात कर लेते हैं, किस तरह के कोर्ट पर खेला जाता है, तो यह हार्ड कोर्ट पर इंडोर में खेला जाता है। हार्ड कोर्ट पर इंडोर में यह खेला जाता है। चलिए जल्दी से बताइए, क्या हमने कभी इसे जीता है? हमने थॉमस कप तो जीता हुआ है, लेकिन डेविस कप हमने नहीं जीता हुआ है। बट हम 3 बार सेमीफाइनल में यहाँ पर जरूर गए हैं। क्या हो जाएगा? 3 बार हम लोग यहाँ पर सेमीफाइनल में जा चुके हैं। तो इसमें याद रखिएगा कि भाई हम लोग सेमीफाइनल में जा चुके हैं। और सेमीफाइनल में हम लोग कब कब गए हैं? 1966 में गए थे, 1974 में गए थे एंड यहाँ पर 1987 के टाइम पर हम लोग गए थे। ठीक है, याद रखिएगा ये 3 बार ही ऐसा रहा है। हाँ, ये इंडोर गेम है, इंडोर गेम है, तो 3 बार ही ऐसा रहा है कि हम लोग सेमीफाइनल में तो गए हैं लेकिन हमें इसे एक बार भी नहीं जीत पाए। ठीक है, चलिए बस एक और क्वेश्चन है, इस बार इसके 111वें नंबर का एडिशन था, ये ध्यान रखो। और 1900 के समय पर जो कि है इसकी शुरुआत की गई थी, क्योंकि बीच में भी ऐसा समय रहा है जैसे कि आप जानते हैं first world war and second world war, कि उस समय पर इसका आयोजन नहीं हुआ था, ठीक है। 1914 से लेकर के 1918 तक फर्स्ट वर्ल्ड वॉर एंड 1939 से लेकर के 1945 तक, ये दो समय ऐसा रहा है कि जब इसका आयोजन नहीं किया गया था। तो ओवरऑल अगर हम अभी तक की बात करें 2023 में, तो इसके 111 एडिशन हुए हैं। तो ये कैलकुलेशन सही है, इसकी शुरुआत 1900 में ही हुई है, ठीक है। चलिए अब ये बताइए कि जिस समय पर डेविस कप का आयोजन किया जाता है उस समय पर विमेंस में कौन सा टेनिस टूर्नामेंट होता है? चलिए बताइए। ये जो टूर्नामेंट है ये दोनों एक साथ ही होते हैं, क्योंकि मेल और फीमेल में आयोजन कराना जाना चाहिए। भाई आप समान लैंगिक समानता की बात करते हो, सेम सेक्स रेशो की बात कर लेते हो, आपने इक्वालिटी की सॉरी रेशो को बात करते हो, तो फिर यहाँ पर वीमेन्स के लिए भी तो टेनिस का आयोजन होना चाहिए। तो बताएंगे जल्दी से क्या हो जाएगा कि भाई डेविस कप के समय कौन सा महिलाओं के लिए आयोजन किया जाता है, ये आप लोगों को बताना है। चलिए बिली जीन कप याद रखिएगा, क्या हो जाएगा? बिली जीन कप, इसका आयोजन किया जाता है। दोनों सेम टाइम पर ही होते हैं, ये महिलाओं में होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बिली जीन किंग कप और ऐड कर लेना इसमें, किंग कप, ठीक है, दोनों ही सेम टाइम पर होते हैं, पर ये महिलाओं में होता है, विमेन्स में होता है, और यह है पुरुषों में होता है। ये चीजें आप लोग यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ठीक है। बाकी इसकी बात कर लेते हैं, अभी इसका तो फाइनल नहीं हुआ है बिली जीन कप का, जब इसका फाइनल हो जाएगा तो मैं आपको बता दूंगी। इसकी शुरुआत की बात कर लेते हैं, पहले डेविस कप की शुरुआत हुई थी, इसकी शुरुआत हुई है 1963 में। क्या हो जाएगा? 1963 में इसकी शुरुआत हुई है, याद रखिएगा। और अभी हाल ही की बात की जाए कि लेटेस्ट टाइम पर किसने इसको जीता था, तो करंट टाइम पर कनाडा ने जीता है, ठीक है। बाकी मोस्ट टाइटल की बात कर लेते हैं, मोस्ट टाइटल इसके किसने जीते हुए हैं, तो यह यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने ही जीते हुए हैं, ठीक है, जो कि महिलाओं में इन्होंने 18 टूर्नामेंट जीते हुए हैं। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ चलते हैं। तो नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पर आंसर कीजिएगा, क्या हो जाएगा बताइए। 2023 के लिए मरियम वेबस्टर शब्द के रूप में किस शब्द को चुना गया है, ये आपको बताना है। आंसर कीजिएगा फटाफट से, क्या हो जाएगा। चलिए फटाफट से आंसर कीजिएगा, क्या आपका जो कि आंसर है यह यहाँ पे रहेगा, जल्दी से। चलिए क्या आपका जो आंसर है यहाँ पे रहेगा, चलिए बताएंगे क्या हो जाएगा।
निशांत ओके, मैं ट्राई कर रही हूँ कि मैं बाइलिंगुअल ही चीज़ों को रखूं। बताएंगे जल्दी से यहाँ पे क्वेश्चन में आंसर करिए क्या हो जाएगा सभी के सभी, फटाफट से चलिए आंसर कीजिएगा। स्वाति जो कि रोजर फेडरर है, रोजर फेडरर की बात करें, फेडरर की बात करें तो यह है स्विट्जरलैंड के, स्विट्जरलैंड, ठीक है। जो राफेल नडाल है, राफेल नडाल की बात करेंगे स्पेन के हैं। नोवाक जोकोविच की बात करें, नोवाक जोकोविच की बात करेंगे तो यह सर्बिया देश की हैं, सर्बिया देश के हैं, ठीक है। तीनों ही टेनिस के बहुत अच्छे प्लेयर्स के लिए यहाँ पर जाने जाते हैं। The next यहाँ पर आ जाते हैं तो कौन से शब्द को इन्होंने चुना है इस बार, ये है ऑथेंटिकेटेड। क्या हो जाएगा यहाँ पर? ऑथेंटिक, यहाँ पर ये शब्द है। अब इसकी बात कर लेते हैं ऑथेंटिक, क्या आप बता सकते हैं इसका हिंदी में जो कि जनरली मीनिंग होता है वह क्या होता है, बताइए जरा। एक्चुअली यहाँ पर जो डिक्शनरी होते हैं ये उस शब्द को वर्ड ऑफ the year चुनते हैं जो इनकी साइट पर सबसे ज्यादा सर्च किया जाता है, यानी कि लास्ट ईयर जो भी ईयर गया है उसमें जिस शब्द को सबसे ज्यादा सर्च किया जाता है उसे यह वर्ड ऑफ the year के रूप में यहाँ पर डिक्लेयर करते हैं। इसका हिंदी में होता है प्रमाणित। बहुत बढ़िया, क्या हो जाएगा? प्रमाणिक। क्या होता है हिंदी में, इसकी मतलब की बात कर लेते हैं। सो प्रमाणिक क्या हो जाएगा? प्रमाणिक इसका अर्थ होता है, प्रमाणिक होता है यानी कि एक तरह से कि आप किसी चीज को लेकर के, किसी के अपने व्यक्तित्व को लेकर के आप बात कर रहे हैं, किसी की आत्मा या चरित्र के प्रति आप सच्चाई की बात कर रहे हैं। यहाँ पर आप बात कर रहे हैं कि क्या सही, कि क्या गलत है और क्या यहाँ पर इमेशन है, यानी कि एक तरह से वास्तविकता जो कि है वह क्या है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो इन्होंने इस शब्द को शब्द ऑफ the year के रूप में डिक्लेयर किया है। क्लियर है? क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका जो आंसर है वो हमारा डी ऑप्शन के रूप में यहाँ पर जाएगा, ठीक है। चलिए, ठीक है कि भाई क्या असली है और क्या नकली है, इसके प्रॉपर एक्सप्लेनेशन की अगर मैं बात करूं हिंदी में तो क्या असली है और क्या नकली है, क्या असली है और क्या नकली है, क्या नकली है, इसकी प्रमाणिकता को यह देते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। बाकी हम यहाँ पर मरियम वेबस्टर की बात कर लेते हैं, यह क्या है तो ये आपकी आ जाती है कि यह अमेरिका की ही एक कंपनी है। क्या हो जाएगा? अमेरिका की ही यह एक कंपनी है जो कि अपने शब्दकोश के लिए जानी जाती है, ठीक है, याद रखिएगा। और सबसे पुरानी कंपनियों में से यह एक ही है। The next है कि भाई यहाँ पर चलिए सो देखिएगा यहाँ पर कि अभी 26 नवंबर 2023 को फिलिप्पो वोलांडी की कप्तानी वाली इतालवी टेनिस टीम ने स्पेन के मलागा में Palacio de Deportes Jose Maria Martin Carpona में आयोजित फाइनल लेटन हेविट की कप्तानी वाली ऑस्ट्रेलिया टीम को हराकर के डेविस कप इन्होंने यहाँ पर जीत लिया है। वही है जो कि लास्ट टाइम मैं आप लोगों को यहाँ पे पढ़ा चुकी हूँ। The next है कि किस एयरलाइन कंपनी ने लंदन से अमेरिका तक विश्व की पहली 100% सतत विमानन ईंधन उड़ान का प्रयोग किया है? आंसर कीजिएगा क्या हो जाएगा। यह है कौन सी है ये आप लोगों को बताना है, आंसर कीजिएगा। ये जो 100% सतत विमानन ईंधन उड़ान है, ये जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है ना, कितने हैं? 17 गोल है, और इन गोल्स को अचीव करने का यहाँ पर टारगेट बनाया हुआ है। इसी में ही एक टारगेट है net zero carbon, net zero carbon यानी कि कार्बन के उत्सर्जन को बिल्कुल कम कर देना है। तो 2050 तक का इसमें टारगेट फिक्स किया गया है, 2050 तक का टारगेट फिक्स किया गया है कि हमें कार्बन उत्सर्जन को बिल्कुल जीरो की ओर हमें बढ़ना है। इसके लिए ज्यादातर सभी लोग जो कि काम कर रहे हैं वह सोलर पैनल बेस्ड हुआ है ना, और कम से कम ऐसे ईंधनों का, ऐसे फ्यूल का यूज करना जिससे कि कार्बन का जो उत्सर्जन हो वो सबसे कम से कम हो। तो इसी के चलते यहाँ पर याद रखिएगा Virgin Atlantic airline company जो की है, इन्होंने लंदन से अमेरिका तक विश्व की पहली 100% सतत विमानन ईंधन उड़ान का उपयोग किया है। ठीक है, याद रखिएगा। क्या आंसर हो जाएगा भाई यहाँ पे आप लोगों का? ए ऑप्शन जो कि है यहाँ पर सही आंसर रहेगा। अब जिसने उड़ान भरी थी उसका नाम क्या था, तो इसमें याद रखिएगा बोइंग 787, बोइंग 780 क्या हो जाएगा, सॉरी 787 इसका नंबर है। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए फिर आगे बढ़े हम लोग यहाँ पे। चलिए, ये अपने आप में सबसे पहली शुरुआत है जिसकी शुरुआत की गई है। एक्चुअली जब आप लोगों को क्वेश्चंस ऑप्शन के साथ में मिलते हैं ना, तब उस समय पर आप चीजों को भूल जाते हैं। अगर आप वन लाइनर फॉर्म में क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करोगे ना, तब आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होगी। The next है कि जम्मू कश्मीर के नए मुख्य सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, ये आप लोगों को आंसर करके बताना है। जम्मू कश्मीर के न्यू चीफ सेक्रेटरी के बारे में आपको बताना है कि किसको भाई नियुक्त किया गया है। आंसर कीजिएगा सभी के सभी, क्या हो जाएगा। चलिए 1988 बैच के यह रहे हैं, चलिए 19 इनकी बात कर लेते हैं। 1988 बैच के अधिकारी यह रहे हैं, याद रखिएगा, जो कि प्रेजेंट टाइम में गृह मंत्रालय के द्वारा सीमा प्रबंधन विभाग के सचिव हैं। सीमा प्रबंधन विभाग के सचिव हैं, ठीक है, याद रखिएगा। कहाँ की ओर से? होम मिनिस्ट्री की ओर से, होम मिनिस्ट्री की ओर से हैं। और अब इन्हें जम्मू कश्मीर के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। ये कौन है? यह है अटल डुल्लू। क्या हो जाएगा? अटल डुल्लू जो कि है इनका नाम है। इनकी एज की बात कर लेते हैं, काफी अनुभवी व्यक्ति है, जो कि इनकी एज है वह 60 इयर्स की यहाँ पर हो चुकी है, ठीक है। बाकी जम्मू कश्मीर की बात कर लेते हैं भाई, पहले इसे आर्टिकल 370 के तहत में एक स्पेशल राज्य का दर्जा मिला हुआ था, एक स्पेशल स्टेट का स्टेटस इसे मिला हुआ था, ठीक है। बट प्रेजेंट टाइम की बात कर लेते हैं, यह भारत का एक केंद्र शासित प्रदेश है जो कि 31 अक्टूबर 2019 में लद्दाख इसे अलग करके इसे एक जम्मू कश्मीर नाम से यहाँ पर केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया था, याद रखिएगा। अजय नहीं है बल्कि अटल डुल्लू यहाँ पर सही आंसर है। चलिए जल्दी से यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर का नाम बताइए कि जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है। इसके साथ ही एक बात और याद रखिएगा कि प्रेजेंट टाइम में सबसे बड़े केंद्र शासित प्रदेश की बात करें, यूनियन टेरिटरीज में अगर बात करें कि लार्जेस्ट कौन सा है अकॉर्डिंग टू एरिया, तो यह लद्दाख है। क्या हो जाएगा? लद्दाख है। और अगर यहाँ पर स्मॉलेस्ट की बात की जाए, स्मॉलेस्ट यानी कि एरिया वाइज सबसे छोटा कौन सा है, तो यह है लक्षद्वीप, याद रखिएगा। क्या हो जाएगा? लक्षद्वीप है, ठीक है। चलिए आंसर कीजिएगा जल्दी से। प्रेजेंट टाइम में यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? बिल्कुल क्या हो जाएगा? मनोज सोनी है। क्या हो जाएगा यहाँ पर? मनोज सोनी, याद रखिएगा, ठीक है। इसके साथ ही मनोज सोनी जो कि है यह सेकंड नंबर के लेफ्टिनेंट गवर्नर है जम्मू कश्मीर के। जम्मू कश्मीर के जो कि फर्स्ट लेफ्टिनेंट गवर्नर रहे थे यह थे गिरीश चंद्र मुर्मू। गिरीश चंद्र मुर्मू थे जो कि प्रेजेंट टाइम में हमारे कैग हैं, 14th number के हमारे कैग हैं, ठीक है। इसके साथ ही जम्मू कश्मीर जब यूनियन टेरिटरी यानी कि केंद्र शासित प्रदेश बना था, उससे पहले it means जो कि इसके लास्ट गवर्नर रहे हैं, लास्ट गवर्नर का मतलब समझ रहे हैं, जब इसे राज्य का दर्जा मिला हुआ था तब महबूबा मुफ्ती यहाँ पर सीएम और गवर्नर की बात करेंगे तो सत्यपाल मलिक थे। सत्यपाल मलिक यहाँ के गवर्नर थे, ठीक है, याद रखिएगा। यानी कि last governor of Jammu Kashmir and first lieutenant governor of, यहाँ पे सोनी लिखा हुआ है, रैंचो सिन्हा नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो थोड़ा सा आंखों को, ओ सॉरी सिन्हा है, सोनी नहीं है, मनोज सिन्हा।
क्या हो जाएगा? मनोज सिन्हा है, नॉट सोनी। चलिए तो इसमें याद रखिएगा क्या हो जाएगा आपका यहाँ पर फर्स्ट जो कि गवर्नर रहे हैं वो रहे हैं गिरीश चंद्र मुर्मू। The next आगे आ जाते हैं अगले पॉइंट पर हम लोग, आंसर कीजिएगा। चलिए इसको हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। The next है कि नौसेना दिवस पर भारतीय नौसेना किस स्थान पर ऑपरेशनल प्रदर्शन आयोजित करेगी, ये आप लोगों को बताना है। आंसर कीजिएगा। ऑपरेशनल प्रदर्शन की बात कर लेते हैं। चलिए तो इसका एक तरह से प्ले के रूप में इसे परफॉर्म किया जाएगा। अच्छा, मुझे लगा कि आप कह रहे हो कि सिन्हा, सोनिया सिन्हा, सिन्हा है सिन्हा, ठीक है। चलिए देखिएगा ऑपरेशनल प्रदर्शन की बात कर लेते हैं। तो ये पहले ऑपरेशनल प्रदर्शन किया जा चुका है हमारी इंडियन नेवी के द्वारा। तो इसी की ही एक तरह से जो प्ले है ना, प्ले के रूप में इसे परफॉर्म किया जाएगा। और कब किया जाएगा? तो 4 दिसंबर को किया जाएगा। 4 दिसंबर को अभी 2023 में किया जाएगा। 4 दिसंबर को ही क्यों किया जाएगा? क्योंकि इस दिन हमारा इंडियन नेवी डे होगा। इंडियन नेवी डे यानी कि भारतीय नौसेना दिवस के रूप में मनाया जाएगा। अब इस ऑपरेशनल प्रदर्शन की बात कर लेते हैं, इसको क्यों परफॉर्म किया जाएगा। आपको याद होगा 1971 का वॉर, किसे किसे याद है कि 1971 का जो कि वॉर है यह किस किस के बीच में हुआ था? कोई मुझे बताएगा? जी बिल्कुल, रांचो, ओके, तेजस, रानू, ट्राई कीजिए जल्दी से बताइए 1971 का जो वॉर है यह किस किस के बीच में हुआ था? क्या किसी को याद है 1971 का वॉर? चलिए इसमें तो आप लोगों ने सही आंसर किया है कि यह है सिंधु दुर्ग, महाराष्ट्र के सिंधु दुर्ग में यहाँ पर रहेगा। चलिए जल्दी से बताइए फटाफट से, जो कि मैंने आप लोगों से पूछा है। 1971 का वॉर इंडिया और पाकिस्तान, बिल्कुल इंडिया एंड पाकिस्तान के बीच में हुआ था, जिसमें कि हमारी नौसेना ने पाकिस्तान के कराची में जो कि नौसैनिक बेड़े थे उन्हें डिस्ट्रॉय कर दिया था। और उसके बाद फिर पाकिस्तान ने जो कि हमारे यहाँ पर आ रहे सिंध वाले क्षेत्र की ओर, महाराष्ट्र की ओर जो कि बेड़ा बनाया हुआ था, तो वहां पर हमारे नौसैनिक कमान बनाए हुए थे, यानी कि सेंटर्स बनाए हुए थे। तो जो ट्रक उधर आ रहे थे तो पाकिस्तान के द्वारा फिर उन्हें डिस्ट्रॉय कर दिया गया था। तो इस समय पर हमारी जो नेवी है यानी कि नौसेना है, इन्होंने ऑपरेशन ट्राइडेट्स चलाया था। क्या हो जाएगा? इन्होंने ऑपरेशन ट्राइडेट्स ऑपरेशन ट्राइडेट्स चलाया था, याद रखिएगा उस समय पर 1970 वॉर के समय पर। खैर जितनी बार भी यहाँ पर 1965 का वॉर हो या 1971 का वॉर हो या फिर 1999 का वॉर हो, हमने हर युद्ध में पाकिस्तान के ऊपर ही जीत हासिल की है और शुरुआत भी वही लोग करते हैं हमारे ऊपर, ठीक है। तो इस समय पर जो ऑपरेशन ट्रेडेट्स चलाया गया था, इसका ही प्रदर्शन किया जाएगा ऑपरेशनल प्रदर्शन के अंदर, और कहां पर किया जाएगा? सिंधु दुर्ग महाराष्ट्र में किया जाएगा। अब बात कर लेते हैं सिंधु दुर्ग महाराष्ट्र में ही क्यों किया जाएगा, प्रदर्शन क्यों किया जा रहा है, ये तो मैंने आपको बता दिया। यहाँ पर ही क्यों किया जा रहा है तो आपको याद होगा 1660 का इतिहास, ठीक है। यहाँ पर भारत के समृद्ध समुद्री इतिहास का जश्न मनाया गया था। हमारी जो इंडियन नेवी है इनकी समृद्धि को लेकर के, यानी इनकी पावर को लेकर के यहाँ पर सेलिब्रेशन मनाया गया था। और ये जो सेलिब्रेशन है यह छत्रपति शिवाजी के समय पर मनाया गया था, छत्रपति शिवाजी के समय पर मनाया गया था। तो इसके इस महत्व को देखते हुए अभी जो हमारी नेवल आर्मी है इनका जो ये जश्न है, जो ये प्रदर्शन है, यह सिंधु दुर्ग महाराष्ट्र में ही किया जाएगा। क्लियर है चीजें? क्लियर है चीजें? जल्दी से बता दीजिए यहाँ तक। हाँ बिल्कुल। अगर देखो हम लोग भारत और पाकिस्तान की बात करें तो जरा यहाँ पर देख लीजिएगा, स्वतंत्रता के बाद भी हमने कुछ युद्धों का सामना किया है आफ्टर इंडिपेंडेंस ऑफ इंडिया। जैसे कि 1962 में भारत और चाइना का वॉर हुआ, इंडिया एंड चाइना, और इस वॉर में हम अपना अक्साई चीन वाला हिस्सा गवा बैठे थे। इसके बाद 1965 का वॉर हुआ जो कि इंडिया एंड पाकिस्तान का हुआ, जिसमें हमने जीत हासिल करी, ठीक है। और इसी युद्ध के शांति समझौते के तहत में हमारे उस समय पर प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी की एक विवादित तरीके से मृत्यु हो गई थी। Then उसके बाद 1971 का वॉर हुआ, ठीक है, या फिर यहाँ पर 1999 का वॉर हुआ जो कि आपका कारगिल युद्ध के नाम से यहाँ पर जाना जाता है। सबसे ऊंचाई पर लड़ा हुआ यह युद्ध था, ठीक है। हाँ बिल्कुल, चलिए क्लियर है यहाँ पर चीजें। चलिए जब यहाँ पर आर्मीज की बात की गई है तो एक काम कर लेते हैं, फटाफट से ये बता दीजिए कि प्रेजेंट टाइम में हमारे चीफ ऑफ आर्मी कौन है, ठीक है, चीफ ऑफ नेवी कौन है और चीफ ऑफ एयरफोर्स कौन है, एयरफोर्स। चलिए आंसर कीजिएगा जल्दी से।
फटाफट से एक ट्राई कीजिए आंसर करने के लिए, कौन है प्रेजेंट टाइम में? स्वाति ओके, सभी के सभी जल्दी जल्दी से आंसर करो, फिर आगे बढ़ते हैं पॉइंट्स पर। अभी मैंने थोड़ा सा सोचा है कि आप लोगों को कुछ बेसिक पॉइंट्स कवर कराते हुए चलती हूँ, उसके बाद हाँ सैटरडे को आप लोगों का ऑफ रहेगा, ये बात याद रखिएगा। सैटरडे आप लोगों की छुट्टी रहेगी। बाकी संडे को मैं पूरा जैसे कि रिवीजन कराती हूँ आप लोगों को क्वेश्चंस के थ्रू। संडे के दिन हम लोग यहाँ पे 30 से 35 क्वेश्चंस के साथ में रिवीजन करते हैं। वो हमारा रिवीजन होता है जितना भी हम लोग पूरा वीक में पढ़े हुए होते हैं। तो आपका संडे को रिवीजन रहेगा यानी कि 3 दिसंबर को, और 2 दिसंबर को आपका ऑफ रहेगा। चलिए क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो ये रहेगा मनोज पांडे। अच्छा ये आप लोगों की गलत बात है कि आप लोग बिल्कुल भी आंसर ही नहीं करते हो, हाँ, जबकि ये तो बिल्कुल बेसिक से पॉइंट है। अगर आप इतने भी चीजों को याद नहीं करोगे तो आपकी कैसे चीजें बनेगी, ये बताओ। जल्दी से आंसर कीजिए, फटाफट से ट्राई कीजिए आंसर करने के लिए, क्या हो जाएगा। चलिए बताइए जल्दी से क्या आपका आंसर यहाँ पे रहेगा, जल्दी से भाई। हरि कुमार जी, रानू बहुत सही, चलिए आपको याद है। क्या हो जाएगा यहाँ पर, यह है हरि कुमार, आर हरि कुमार, ठीक है। और अगर हम अपने एयरफोर्स की बात कर लेते हैं, सो कौन है प्रेजेंट टाइम में यहाँ पर, प्रेजेंट टाइम में कौन है, विवेक राम चौधरी हैं। चलिए याद रखिएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, विवेक राम चौधरी। ये बेसिक से पॉइंट है, इन चीजों के बारे में ना ध्यान रखा करो, ठीक है। अगर हम आर्मी डे की बात करें ना कि हमारा जो कि आर्मी दिवस है, हमारा जो कि आर्मी दिवस है यह कब मनाया जाता है, तो यह 15 जनवरी को मनाया जाता है। अपने नेवी डे की बात करेंगे 4 दिसंबर को मनाया जाता है। और अगर हम एयरफोर्स डे की बात करेंगे तो यह 8 अक्टूबर को मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट आगे आ जाते हैं कि भाई किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ग्राम पंचायत बैंकिंग के लिए AMA bank का अनावरण किया है, ताकि यह अपने यहाँ पर जो ग्राम एरिया है यानी कि रूरल एरिया है, ना, सो रूरल एरियाज में अक्सर देखा होगा कि वहां पर ना बैंकिंग सुविधाएं नहीं पहुंच पाती हैं। अभी भी लोग कैश में पैसे रखते हैं और वो भी तकियों के अंदर बिस्तर में रखे हुए हैं इस तरह से, या जमीन के नीचे दबा करके रखते हैं। तो बैंकिंग सुविधा से क्या है कि जो ब्लैक मनी होती है वो व्हाइट मनी में कन्वर्ट हो जाएगी, पता चल सकेगा कि कितने पैसे सर्कुलेट हो रहे हैं इन इंडिया, ठीक है, RBI के द्वारा। तो ज़्यादा से ज़्यादा यह ट्राई कर रहे हैं कि लोगों को बैंकिंग सुविधा तक पहुंचाया जा सके। और इसकी जो शुरुआत है यह ओडिशा के मुख्यमंत्री यानी कि नवीन पटनायक, ओडिशा के मुख्यमंत्री कौन है, नवीन पटनायक है, इनके द्वारा किया गया है।
अच्छा, तो उड़ीसा के द्वारा किया गया है, ध्यान रखिएगा। एंड उड़ीसा की अब हम लोग अभी लास्ट टाइम से न्यूज भी कवर कर रहे हैं, आप लोगों को याद होगा कि यहाँ पर 12 योजनाओं को चलाया गया है, 12 परियोजनाओं को चलाया गया है, जिसके लिए लगभग 84,000 करोड़ रुपए का बजट रखा गया है। इसके साथ ही यहाँ पर कुछ 3 लोकल ट्रेन का अनावरण भी किया गया था हमारी द्रौपदी मुर्मू राष्ट्रपति जी के द्वारा, और एकलव्य स्कूल्स की भी स्थापना की जा रही है उड़ीसा राज्य में। ये मैं आप लोगों को कुछ लास्ट टाइम से न्यूज कवर करा चुकी हूँ। चलिए अब इसके बारे में बात कर लेते हैं कि इस परियोजना को तो बनाया जा रहा है, बट इसका टारगेट क्या है। तो देखिएगा कि AMA bank योजना का उद्देश्य राज्य की सभी बैंकिंग रहित ग्राम पंचायतों में CSP plus outlets के माध्यम से बैंकिंग सेवाएं प्रदान करना है, जिससे ओडिशा वित्तीय समावेशन के लिए ऐसी व्यापक योजना की अवधारणा और कार्यान्वयन करने वाला भारत का अग्रणी राज्य बन सके। और ताकि यह ग्रामीण एरियाज में जो अक्सर यह सब्सिडी देते हैं या फार्मर्स के लिए योजनाएं चलाते हैं, बट अगर वह बैंकिंग सेक्टर से यानी कि वह वित्तीय प्रावधान से जुड़े हुए ही नहीं है तो उन्हें उस योजना का फायदा कैसे ही पहुंच पाएगा, तो उनको ताकि मदद मिल सके। ओडिशा सरकार ने ये जो योजना शुरू की है ये 6 सार्वजनिक क्षेत्रों के साथ में मिलकर के, यानी कि 6 पब्लिक सेक्टर बैंक्स के साथ में मिलकर के शुरू की है, जिसमें कि SBI bank है, PNB bank है, UBI, UCO and Bank of India, Bank of Baroda, ये सभी के सभी बैंक इसमें शामिल हैं। इसके साथ ही AMA bank योजना वरिष्ठ नागरिकों के लिए, किसके लिए शुरू की गई है? जो वरिष्ठ नागरिक है, यानी कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, सीनियर सिटीजन है, ठीक है, दिव्यांग व्यक्तियों यानी कि यहाँ पर पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज एंड जो कि प्रेग्नेंट वीमेन्स है, गर्भवती महिलाएं हैं, इनके डोर स्टेप बैंकिंग सेवाएं प्रदान करने के लिए किया गया है। होता है ना कि जो सीनियर सिटीजन्स होते हैं उनको यह कुछ पेंशन के रूप में देते हैं, जो गर्भवती महिलाएं होती हैं उन्हें वित्तीय मदद के रूप में कुछ पैसे देते हैं, बट अगर उनका अकाउंट ही नहीं है, अगर वह बैंकिंग से नहीं जुड़ी हुई है, तो उनको कैसे ही उन चीजों की सुविधाएं पहुंच सकेंगी। तो सबसे पहले ट्राई कर रहे हैं कि भाई उनको इन सुविधाओं तक पहुंचाया जा सके, ठीक है। चलिए then next आ जाते हैं, ये एक वन लाइनर का पॉइंट है, इसको भी कवर कर लेते हैं कि आरबीआई ने अलर्ट सूची में डैश अनाधिकृत विदेशी मुद्रा व्यापार प्लेटफॉर्म को जोड़े हैं। तो कितने इन्होंने अनऑथोराइज्ड फॉरेक्स ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म को यहाँ पर अलर्ट लिस्ट में जोड़ा है, और टोटल अब कितने हो चुके हैं? टोटल हो चुके हैं 75। कितने हो चुके हैं अलर्ट लिस्ट की बात करते हैं तो अभी 75 है, बट हो सकता है आने वाले समय में ये और अपडेट हो। तो यहाँ पर इन्होंने 19 को जोड़ा है, क्या हो जाएगा, 19 को इन्होंने यहाँ पर जोड़ा है, ठीक है। अब इसकी बात कर लेते हैं ये क्या है, तो देखिएगा 19 को जोड़ा है। भारतीय रिजर्व बैंक ने अनाधिकृत विदेशी मुद्रा व्यापार प्लेटफॉर्मों की अपनी अलर्ट सूची को अपडेट करके कुल यहाँ पर 75 कर दिया है, जिसमें 19 उन्होंने नए जोड़े हैं। विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम के तहत में जो विदेशी करेंसी, फॉरेन करेंसी होती है, उसमें सौदा करने, ठीक है, सूची में वे संस्थाएं शामिल होंगी जो कि विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम के तहत में विदेशी मुद्रा में सौदा करना और विदेशी मुद्रा को लेन देन के लिए ETP it means exchange traded products संचालित करने के लिए अधिकृत नहीं है। ठीक है, आरबीआई ने कहा है कि जो लिस्ट है अभी यह पूरी नहीं है, बल्कि इसमें अभी हो सकता है कि और भी यहाँ पर ऐड किए जाए। ठीक है, ये चीज ध्यान रखिएगा। बाकी आरबीआई की बात कर लेते हैं, Reserve Bank of India, RBI के बारे में फटाफट से रिवीजन करा देती हूँ आप लोगों को। आरबीआई की बात कर लेते हैं तो इसे बैंक ऑफ बैंक्स कहा जाता है, यानी कि बैंकों का बैंक कहा जाता है। 1926 के समय पर यंग हिल्टन समिति का, यंग हिल्टन कमेटी का गठन हुआ था, यंग हिल्टन कमेटी का फॉर्मेशन हुआ था, याद रखिएगा। और इस कमेटी की सिफारिश पर ही इसके लिए भारत में एक्ट लाया गया था 1934 में आरबीआई के लिए, याद रखिएगा। और इसके बाद फिर आरबीआई का जो कि फॉर्मेशन है यह 1 अप्रैल 1935 में हुआ था। ठीक है, जिस समय इसका फॉर्मेशन हुआ था उस समय इसका जो हेडक्वार्टर है यह कोलकाता में बनाया गया था, लेकिन 1937 में इसका जो हेडक्वार्टर है यह मुंबई में कर दिया गया। कहाँ पर कर दिया गया? मुंबई में स्थानांतरित कर दिया गया, याद रखिएगा। ठीक है, then next यहाँ पर आ जाते हैं कि इसके नेशनलाइजेशन की बात कर लेते हैं। इसके नेशनलाइजेशन यानी कि राष्ट्रीयकरण की बात कर लेते हैं। क्या हो जाएगा? राष्ट्रीयकरण। इसका जो राष्ट्रीयकरण है यह कब किया गया था? तो इसका राष्ट्रीयकरण 1949 में किया गया था, याद रखेंगे। ठीक है, इसके साथ ही यहाँ पर फर्स्ट गवर्नर की बात कर लेते हैं। सबसे पहले गवर्नर आरबीआई के कौन रहे हैं? ऑसबॉर्न स्मिथ, ऑसबॉर्न स्मिथ रहे हैं। ठीक है, बट अगर आप फर्स्ट इंडियन गवर्नर की बात करें, फर्स्ट इंडियन गवर्नर की बात करें तो सीडी देशमुख, सीडी देशमुख। ठीक है, अगर लॉन्गेस्ट टेन्योर रखने वाले गवर्नर की बात करें, लॉन्गेस्ट टर्म रखने वाले जो कि गवर्नर है कौन है? सर बेनेगल राव, सर बेनेगल राव। ठीक है, लगभग 6 साल प्लस में ही इनका कार्यकाल है। ठीक है, और अगर मैं करंट टाइम की बात करूं, करंट टाइम में गवर्नर कौन है? सो कौन है? शक्तिकांत दास, शक्तिकांत दास है। शक्तिकांत दास जो कि है यह 25th number के यहाँ पर गवर्नर है, ठीक है, याद रखिएगा। क्लियर है चीजें? फटाफट से सेशन को लाइक भी कर दीजिएगा भाई सभी के सभी। चलिए, भारत में ये सबसे पहला बैंक था जिसका राष्ट्रीयकरण किया गया था आरबीआई का। The next आगे आ जाते हैं, यहाँ पर देख लीजिएगा कि फास्ट ट्रैक विशेष अदालतों के लिए जो कि केंद्र परियोजनाएं यहाँ पर रही हैं, इन्हें अब नेक्स्ट 3 सालों के लिए और जारी रखने की मंजूरी दे दी गई है। इसको याद रखना वन लाइनर फॉर्म में कि भाई 3 सालों के लिए इन्हें और एक्सटेंड कर दिया गया है। मंत्रिमंडल ने फास्ट ट्रैक विशेष अदालतों की जो योजनाएं हैं इन्हें मार्च 2026 तक जारी रखने की स्वीकृति दे दी है, जिसमें जो इनका बजट है इन 3 सालों के लिए वो कुछ 1952.23 यानी कि 1952.23 करोड़ रुपए का इन्होंने रखा है, ठीक है। इसके साथ ही यहाँ पर अगर हम बात कर लेते हैं तो FTSC जो कि यहाँ पर है यह न्यायिक प्रणाली को काम के बोझ से राहत दिलाते हुए दुष्कर्म और पॉक्सो अधिनियम के लंबित मामलों को काफी हद तक कम करने का काम करेगा और केंद्र के हिस्से का वित्त पोष्य निर्भया फंड यहाँ पर किया जाएगा, जो निर्भया फंड है उससे किया जाएगा। The next है कि 28 नवंबर 2023 को मलेशिया के लैंगकोवी में वार्षिक ASEAN India grass roots innovation forum का कौन से नंबर का एडिशन किया गया है? चलिए, अच्छा आपने लिख कर कर दिया था, ओके। चलिए आंसर कीजिएगा फटाफट से, क्या हो जाएगा? लाइक कर दिया था, चलिए आंसर कीजिएगा, बाकी सभी भी सेशन को लाइक कर देंगे और बताएंगे यहाँ पर क्या आपका आंसर जाएगा। चलिए बताइए कौन से नंबर का एडिशन यहाँ पर किया गया? तो याद रखिएगा इसमें 4th number का एडिशन किया गया है, ठीक है। अभी जो इसकी समिट का आयोजन है उसके बारे में मैं बात करूंगी कि कहाँ पर किया जा रहा है, या चलो यहाँ पर देख ही लेते हैं। देखिए यहाँ पर आप लोगों को कुछ लिस्ट यहाँ पर दी गई है, ये रहा कि इनकी समिट्स का जो आयोजन है आसियान कंट्रीज का, आसियान it means क्या हो जाएगा? एसोसिएशन ऑफ साउथ ईस्ट, क्या हो जाएगा? Association of South East Nations, ठीक है, क्या हो जाएगा यह इसकी यहाँ पर फुल फॉर्म है, याद रखिएगा आसियान कंट्रीज के बारे में। अच्छा एशियन तो रह ही गया, एशियन कंट्रीज क्या हो जाएगा? एशियन नेशंस। चलिए इसके फॉर्मेशन की बात कर लेते हैं। इसका जो फॉर्मेशन है यह कब हुआ है, कोई बताएगा? इसका फॉर्मेशन 1967 में हुआ है, बट इसका जो कि चार्टर बना था, जो इसका चार्टर बना था यह 2008 में बना था। इसके हेडक्वार्टर की बात कर लेंगे तो जकार्ता में है।
क्या हो जाएगा? जकार्ता यानी कि इंडोनेशिया में है, ठीक है, याद रखिएगा। क्लियर है? सो यहाँ पर याद रखिएगा कि ईयरली तौर पर इसकी समिट का आयोजन किया जाता है, जिसमें कि 2008 और 2019 में थाईलैंड में किया गया था। खैर हम यहाँ पर आ जाते हैं। और हाँ, भारत इसका सदस्य नहीं है। इसमें अगर आप मेंबर्स की बात करोगे ना तो इसमें 10 देश हैं जो कि इसके सदस्य हैं, लेकिन हम ना तो इसके सदस्य हैं ना ही इसके ऑब्जर्वर कंट्री में आते हैं। बट अभी हाल ही में यानी कि 2023 में इसकी जो समिट है यह इंडोनेशिया में की जा रही है और यहाँ पर हमारे भारत देश ने भी इसकी समिट को ज्वाइन किया है, ठीक है, हमने इसे ज्वाइन किया है, हम इसका सदस्य नहीं है, ये बात याद रखिएगा। और यहाँ पर ही इंटरनेशनल माइल्स सेलिब्रेशन जो एक फेस्टिवल के रूप में है उसका भी आयोजन किया जा रहा है। International millets it means bajra, बाजरा महोत्सव का भी आयोजन किया जा रहा है, ठीक है। लास्ट क्लासेस में मैंने कवर कराया था, एक बार फिर से बता देती हूँ कि यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली के द्वारा भारत के ही प्रस्तावित करने पर भारत ने प्रस्तावित किया था कि भाई इंटरनेशनल माइट्स यानी कि बाजरा दिवस के रूप में मनाया जाना चाहिए एक साल को, ताकि लोग जागरूक हों बाजरे के उत्पादन के प्रति और इसके अंदर जो कि काफी पोषक चीजें होती हैं उसके बारे में वो जागरूक हो सके। कॉज राइस और वीट के कंपेयर में इसे उगाना काफी इजी होता है कम लागत के साथ में, तो इसके सेवन को बढ़ाने के लिए इन्होंने इसके ईयर के रूप में मनाए जाने की घोषणा की थी। तो इस बार जो कि यहाँ पर आसियान कंट्रीज का समिट का आयोजन किया जा रहा है, तो यहाँ पर ही भारत के द्वारा इंटरनेशनल माइट्स फेस्टिवल का भी आयोजन किया गया है इंडोनेशिया में ही, तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। अब बाकी बात कर लेना कि 2022 में कंबोडिया देश ने होस्ट किया था आसियान कंट्रीज की समिट को, 2023 में इंडोनेशिया ने किया था और 2024 में लाओस करेगा, ठीक है। बाकी मेंबर्स की बात कर लेते हैं, 10 देश इसके सदस्य हैं, जिसमें कि एक थाईलैंड है, दूसरा है वियतनाम, तीसरा है Indonesia, fourth Cambodia, fifth Brunei, sixth Myanmar, seventh Malaysia और एट्थ है लाओस, नाइन्थ है फिलीपींस, 10th है सिंगापुर। ये 10 देश हैं, बाकी ये सब बाद में रिपीट हो रहे हैं। ये मैंने मेंबर कंट्रीज के नाम लिखे हैं क्योंकि जनरली पूछ लिया जाता है कि कौन सा देश इसका सदस्य है या कौन सा नहीं है, तो ये आपको याद होना चाहिए। चलिए बाकी लास्ट में बात कर लेते हैं। ये जो क्वेश्चन है ये है आप लोगों के होमवर्क का क्वेश्चन, ठीक है। बाकी लास्ट क्वेश्चन आप लोग ऑफलाइन कमेंट करके अपने होमवर्क में आंसर करके बताएंगे कि आंसर आपका यहाँ पर क्या रहेगा। <clears throat> यहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा, ये अपना टेलीग्राम चैनल है, इसको स्कैन कर लेना, यहाँ पे आप लोगों को पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। पीडीएफ जो है आपको यहाँ पर टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी रिवीजन करने के लिए।
अपनी जो 11 बजे की क्लास है और सुबह की करंट अफेयर की क्लास की पीडीएफ है वो सभी की सभी डेली यहाँ पर आपकी अपडेट हो जाती हैं, तो इसको आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। इसके साथ ही आप सभी यहाँ पर अपने Subscription के बारे में भी भाई याद रखिएगा। चलिए देखिएगा कि अभी आप लोगों के लिए जो कि Unacademy पर Subscription का ऑफर है यह 65% डिस्काउंट के साथ में अभी चल रहा है, जिसमें कि 12 महीने आप लोगों को यहाँ पर बिल्कुल फ्री एक्सटेंशन फ्री पढ़ने का मौका यहाँ पर दिया जा रहा है। यानी कि अगर आप अपना Subscription 24 मंथ्स के लिए लेते हैं तो इसमें 12 महीने आपको बिल्कुल फ्री पढ़ने का मौका मिलेगा। It means कि अब आप लोगों को 3 साल के लिए अपने Subscription का ऑफर दिया जा रहा है और आप लोग मात्र 3679 रुपीज में अपने Subscription को ले सकते हैं, जो कि एक दिन की कॉस्ट है आपकी क्लासेस की, वो मात्र 3 रुपए यहाँ पर पड़ रही है, ठीक है। और जैसे ही आप एक बार अपना Subscription लेते हैं उसके बाद चाहे SSC GD की तैयारी करना हुआ या MTS की या CHSL की, CGL की, CPO की, ठीक है, या स्टेनो की, तो इजीली आप इन सभी की तैयारी कर पाएंगे। और मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए आप लोग यहाँ पर मेरे कोड को यूज कीजिएगा जो कि है SOTY, यानी कि Sonam Tyagi. मेरे कोड को यूज करते हुए आप लोग यहाँ पर मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ में अपने Subscription को यहाँ पर ले सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और अभी SSC GD के लिए भी बैच के बारे में ध्यान रखिएगा कि SSC GD के लिए आप लोग यहाँ पर वीर बैच से जुड़ सकते हैं, ठीक है, जो कि अगर आप चाहते हैं इंडिविजुअल बैच लेना, अगर आप चाहते हैं इंडिविजुअल बैच लेना कि भाई हमें सिर्फ SSC GD के एग्जाम्स की तैयारी करनी है, तो आप लोग 999 में यानी कि 999 रुपये में वीर बैच से जुड़ सकते हैं। ये बैच आपका 30 नवंबर से शुरू हो जाएगा और यह SSC GD को ही टारगेट करते हुए बनाया गया है इंडिविजुअल तौर पर। तो आप जानते हैं कि SSC GD के फॉर्म आ ही चुके हैं और 20 फरवरी से आप लोगों का एग्जाम स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो वीर बैच से आप लोग अपने SSC GD में सिलेक्शन वाली तैयारी यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए, सो फिलहाल इस क्लास को हम लोग यहाँ तक रखते हैं। टेलीग्राम चैनल को आप सभी ज्वाइन कर लेना। अच्छा शारदा, चलिए, तो शारदा डांटना जरूरी है, तभी तो आप लोग एक्यूरेसी का ध्यान रखोगे। वो कहते हैं ना कि बचपन में जब हम स्कूल में पढ़ते थे, स्कूल टाइम में, तो हमारी टीचर कहती थी, अक्सर वो बहुत डांटती थी, बहुत कुटाई भी करती थी, तो वो हमें ऐसे कहते हुए, मतलब जो बाकी सभी थे ऐसे कहते हुए उनको चुप कर देती थी कि कड़वी माँ कड़वी दवा और कड़वे टीचर जो होते हैं ना वो बहुत अच्छे होते हैं जीवन के लिए।
तो इसीलिए उनको नकारो मत, उनको एक्सेप्ट करो और जीवन के इस चैलेंज को फेस करो। तो तुम लोगों को भी खुश कवर करूंगी ये कहते हुए कि कड़वा टीचर अच्छा ही होता है, तो डांट खाना भी जरूरी होती है। चलिए तो भाई इस सेशन को यहाँ तक रखते हैं। बाकी आप सभी अभी 11 बजे मेरी क्लास है और आज की जो 11 बजे की क्लास है इसमें मैं आप लोगों को ज्योग्राफी के फैक्ट के बारे में पढ़ाऊंगी। ज्योग्राफी के जो फैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस हैं इनके बारे में हम कवर करेंगे, तो आप सभी क्लास से जुड़ जाइएगा। I think 40 plus में ही क्वेश्चंस हैं, नंबर ऑफ क्वेश्चंस, ठीक है। चलिए तो इस सेशन को यहाँ तक रखते हैं, मिलते हैं हम लोग फिर अपने दोपहर को 11 बजे अपनी क्लास में। अपना ख्याल रखिएगा, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। So thank you students and जय हिंद।